नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Digital Gulab Guru चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर पैन कार्ड बनाने का बिल्कुल नया तरीका आपको बताने वाला हूं। केवल 10 मिनट के अंदर आप अपनी मनपसंद फोटो और सिग्नेचर के साथ अपना पैन कार्ड बना पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Digital Gulab Guru चैनल। वीडियो पसंद आएगा तो LIKE SHARE SUBSCRIBE कर दीजिएगा। इसके लिए आपको सबसे पहले गूगल ओपन करना है। गूगल के अंदर आपको लिखना है पैन कार्ड अप्लाई। लिखने के बाद जैसे ही आप सर्च करेंगे पहली वेबसाइट आपको मिलेगी online service dot N S D L dot com की। आपको जो है इसी वेबसाइट पर क्लिक करना है। वेबसाइट पर क्लिक करते ही अब जो है आपके सामने नया पैन कार्ड बनाने का एक फॉर्म खुलेगा। इस फॉर्म को आपको कंप्लीट भरना होगा, जिसमें आपको अप्लाई ऑनलाइन पर ही क्लिक रहने देना है। यहाँ पर क्लिक करना है, आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, new PAN Indian citizen form 49A। इसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है, इंडिविजुअल सेलेक्ट करना है। नीचे की साइड में जो भी आपका टाइटल है, श्री श्रीमती कुमारी, वो आप अपना टाइटल यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना लास्ट नेम डालना है, इसके अंदर आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है, इसके अंदर आपको अपना मिडिल नेम डालना है। जैसे कि अगर आपका नाम जो है रवि कुमार चौधरी है तो आपको जो है रवि फर्स्ट नेम में डालना है, कुमार मिडिल नेम में डालना है, चौधरी लास्ट नेम में डालना है। लेकिन केवल अगर आपका नाम रवि कुमार है तो आपको फर्स्ट नेम में रवि डालना है और सरनेम में कुमार डालना है, मिडिल नेम छोड़ देना है। लेकिन अगर आपका नाम केवल और केवल रवि है तो आपको केवल लास्ट नेम में ही डालना है, क्योंकि ये जरूरी है। यहाँ पर देखिए स्टार बना हुआ है, तो केवल अगर आपका एक ही नाम है, केवल रवि नाम है, तो आपको यहाँ पर लास्ट नेम में ही डालना है, ये दोनों छोड़ देने हैं। नीचे की साइड में जो है आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ बतानी है, जो भी आपकी जन्मतिथि आधार कार्ड में दी गई है आपको इसके अंदर भरना है। यहाँ पर आपको अपना एक ईमेल आईडी भरना है, इसके अंदर आपको अपना एक मोबाइल नंबर भरना है। इसके बाद इसको आपको कंसल्ट देना है। ये जो कैप्चा दिया गया है सेम कैप्चा इसके अंदर भर के सबमिट पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको इस तरीके से एक टोकन नंबर मिलेगा। इस टोकन नंबर को आपको नोट करके रख लेना है। अगर फॉर्म भरते वक्त सर्वर डाउन हो जाता है तो आप दोबारा से इसी टोकन नंबर को डाल करके फॉर्म को कंटिन्यू कर पाओगे। इसके बाद आपको कंटिन्यू विथ पैन एप्लीकेशन जो नीचे लिखा हुआ है आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने इस तरीके से पेज दिखाई देगा। यहाँ पर आपको जो है दूसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अगर आप दूसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे तो आप अपनी मनपसंद का फोटो पैन कार्ड पर लगा पाएंगे, अपने मनपसंद का सिग्नेचर पैन कार्ड पर लगा पाएंगे। अगर आप पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो आपके आधार कार्ड वाला फोटो आएगा, और अगर आप तीसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको आपका डॉक्यूमेंट जो है भेजना पड़ेगा फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए। लेकिन अगर आप जो है दूसरा वाला सिर्फ ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो आप अपने मनपसंद का फोटो भी लगा पाएंगे, सिग्नेचर भी लगा पाएंगे, और आपको जो है कहीं पर पेपर को जो है भेजना नहीं पड़ेगा, ऑनलाइन ही आपका पैन कार्ड बन जाएगा। दूसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पर आपको जो है यस पर क्लिक रहने देना है। नीचे की साइड में जो है आपको अपने आधार कार्ड के लास्ट के जो है 4 डिजिट यहाँ पर जो है डालने हैं।
इसके बाद जो भी आपका आधार कार्ड पे नाम है सेम वही नाम पूरा का पूरा इसके अंदर भरना है। नीचे की साइड में आपका नाम भी यहाँ पर दिखाई देगा। इसके बाद नीचे की साइड में आना है, यहाँ पर आपको बताना है मेल है या फीमेल। इसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि क्या आपका कोई अन्य नाम भी है, तो अगर आपका कोई अन्य नाम है तो आप यस पे क्लिक करेंगे, वरना आपको नो पर ही क्लिक रहने देना है। नीचे की साइड में आना है, नीचे की साइड में आपसे पेरेंट्स की डिटेल मांगी जाएगी, जिसमें आप जो है अपने पिता का नाम डालेंगे, सरनेम जो लास्ट नेम होगा वो डालेंगे, अपने पिताजी का नाम फर्स्ट नेम डालेंगे और मिडिल नेम डालेंगे। जिस तरीके से मैंने आपको अपना नाम भरना बताया है सेम वही तरीके से आपको यहाँ पर भी नाम भरना है। अगर आपके पिताजी का नाम केवल एक ही है तो आपको लास्ट नेम में भर देना है, बाकी ये दोनों छोड़ देना है। पिताजी का नाम डालने के बाद यहाँ पर जो है आपसे माता का नाम भी पूछा जाएगा, तो ये ऑप्शनल है, इसे भरने की कोई जरूरत नहीं है। नीचे की साइड में आपसे पूछा गया है कि जो आप pan कार्ड बना रहे हैं उस पर आप जो है अपने पिता का नाम प्रिंट करवाना चाहते हैं या फिर माता का, तो यहाँ पर आपको पिता पर ही क्लिक रहने देना है। सारी डिटेल को भरने के बाद अब आपको जो है नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। अब जो है आपसे पर्सनल डिटेल पूछा जाएगा, जिसमें जो है सबसे पहले आपसे इनकम के बारे में पूछा जाएगा। तो जो भी आपकी इनकम है, सैलरी है या फिर कोई दूसरा सोर्स है या फिर नो इनकम है, आप वो बताएंगे। तो यहाँ पर हम नो इनकम सेलेक्ट करेंगे क्योंकि जिसका हम भर रहे हैं वो एक स्टूडेंट है। इसके बाद आपको एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन बताना है। अगर आप जो है ये pan card ऑफिस के पते पे चाहते हैं तो आप ऑफिस वाला सेलेक्ट करेंगे। अगर आप जो है अपने घर के पते पर pan कार्ड को प्राप्त करना चाहते हैं तो आप रेसिडेंस सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना कंप्लीट एड्रेस बताना है, जिसमें आपको फ्लैट नंबर, घर नंबर, जो भी आपका रूम नंबर है वो डालेंगे। इसके बाद जो है यहाँ पर अपने विलेज का नाम, पोस्ट का नाम डालेंगे। अगर आप टाउन से रहने वाले हैं तो वार्ड नंबर वगैरह डालेंगे। यहाँ पर आपको अपने पोस्ट ऑफिस का नाम लिखना है। यहाँ पर आपको सब डिवीजन, तहसील वगैरह का नाम जो भी है उसको लिखना है। इसके बाद इसके अंदर आपको डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखना है। यहाँ पर क्लिक करके अपना जो है कंट्री सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपकी कंट्री है। इसके बाद यहाँ पर क्लिक करना है और अपना जो है यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको अपना पिन कोड डालना है। जिप कोड डालने की कोई जरूरत नहीं है, इसके अंदर आप अपना पिन कोड डालेंगे। यहाँ पर जो भी आप एड्रेस डालेंगे वो आपके आधार कार्ड पर दिया होगा, उसको देख देख के सेम आपको इसके अंदर अपना एड्रेस भर देना है। इसके बाद जो है आपसे ऑफिस का एड्रेस पूछा जाएगा, तो अगर आपके पास ऑफिस है तो भर सकते हैं, वरना इसे कोई भरने की जरूरत नहीं है, इसे आपको खाली छोड़ना है। इसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको क्लिक करके अपना कंट्री कोड सेलेक्ट करना है। तो अपना कंट्री कोड है इंडिया का 91, तो हम इसे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद जो है यहाँ पर आपको कुछ नहीं भरना है। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर दिखाई देगा, यहाँ पर आपका ईमेल आईडी दिखाई देगा। अब जो है आपको यहाँ पर बस नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही अब आपसे जो है एओ कोड भरने के लिए बोला जाएगा। वैसे ये जो एओ कोड आएगा ये ऑटोमेटिक आ जाएगा, यहाँ पर आपको भरने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आपका एओ कोड नहीं आता है तो आप जो है यहाँ पर क्लिक करके इंडियन सिटीजन सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से जो है अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपका स्टेट है। यहाँ से अपना जो है सिटी सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपकी सिटी है। और इसके बाद जो है फैच पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर जो है एओ कोड आ जाएगा। आप इस पर क्लिक करके इसको जो है सिलेक्ट कर देंगे तो वो ऑटोमेटिक जो है इसके अंदर फिल हो जाएगा। जैसा कि देख सकते हो पहले से ही इसके अंदर फिल था। इस तरीके से आप एओ कोड भी यहाँ पर फिल कर सकते हो। वैसे आपका एओ कोड पहले से ही यहाँ पर फिल होकर के आ जाएगा। नीचे की साइड में जो है आपको एक नेक्स्ट का बटन मिलेगा, आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपसे डॉक्यूमेंट डिटेल्स मांगी जाएंगी, जिसमें आपको proof of identity, proof of address, proof of date of birth यहाँ पर जो है बताना होगा। जो भी आप देना चाहते हो बस आप इस पर क्लिक करोगे। यहाँ पर बहुत सारे दिए गए हैं, ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट वगैरह, जो भी देना चाहते हो दे सकते हो। लेकिन हम जो है यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट करेंगे। इसमें भी जो है हम आधार कार्ड ही सिलेक्ट करेंगे और इसके अंदर भी हम लोग आधार कार्ड ही सिलेक्ट करेंगे। तीनों में आधार कार्ड ही सिलेक्ट कर देंगे, ये सबसे बेस्ट रहेगा। इसके बाद जो है यहाँ पर आपका नाम दिखाई देगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, हिम सेल्फ और हर सेल्फ पे क्लिक कर देना है आपको। यहाँ पर जो है आपको पता बताना है आप कहाँ से जो है इसके लिए आवेदन कर रहे हो, अपने जिले का नाम टाइप करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक अपनी फोटो अपलोड करनी है, यहाँ पर आपको अपना एक सिग्नेचर भी अपलोड करना है। फोटो अपलोड करने के लिए आप जो है प्लस पे क्लिक करेंगे, जहाँ पर भी आपने फोटो रखी है फोटो को सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद जो है फोटो यहाँ पर आ जाएगी, अपलोड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है फोटो यहाँ पर अपलोड हो जाएगी। सेम इसी तरीके से यहाँ पर सिग्नेचर भी अपलोड करेंगे, प्लस पे क्लिक करेंगे, जहाँ पर भी आपने सिग्नेचर रखा है उसे सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद अपलोड पर क्लिक करेंगे। आपकी फोटो और सिग्नेचर दोनों अपलोड हो जाएगा। लेकिन ध्यान आपको ये देना है कि फोटो का जो साइज है वो बताया गया है यहाँ पर 50 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसी तरीके से सिग्नेचर का भी। और इसका जो डायमेंशन है 3.5 इसकी जो है हाइट होनी चाहिए और 2.5 इसकी जो है विड्थ होनी चाहिए। इसी तरीके से इसका भी 2 जो इसकी हाइट है और 4.5 सेंटीमीटर इसकी विड्थ है। इसी के आकार में आपको जो है फोटो और सिग्नेचर बनाना है, तभी जो है यहाँ पर अपलोड होगा। अगर आपको नहीं पता है कि फोटो सिग्नेचर कैसे बनाते हैं तो मैंने पहले से ही वीडियो बनाया है, ऊपर आई बटन में या फिर नीचे जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करते ही आप उन वीडियो को देख करके फोटो और सिग्नेचर दोनों बना सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर हमें अपना आधार कार्ड भी अपलोड करना होगा, क्योंकि हमने प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में, प्रूफ ऑफ एड्रेस में और proof of date of birth में अपना आधार कार्ड सेलेक्ट किया था वहां पर। तो यहाँ पर हमें अपना आधार कार्ड भी अपलोड करना है, जिसका जो साइज है वो 300 के बी ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए और पीडीएफ में होना चाहिए। तो आधार कार्ड को अपलोड करने के लिए आप प्लस पे क्लिक करेंगे, जहां पर भी आपने आधार कार्ड रखा है उसे सेलेक्ट करेंगे, ओपन पर क्लिक करेंगे, को जो है यहाँ पर अपलोड पर क्लिक कर देना है। अब जो है आपका आधार कार्ड भी यहाँ पर अपलोड हो गया है। जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई है उन सभी को भरने के बाद photo signature Aadhaar card upload करने के बाद आपको जो है सबमिट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो है आपके आधार कार्ड के शुरू के आठ अंक जो है आपसे मांगे जाएंगे, यहाँ पर क्लिक करना है आपको। आपके आधार कार्ड में जो भी शुरू के आठ अंक है वो आपको इसके अंदर डालना है। इसके बाद जो है आपका नीचे की साइड में सब कुछ डिटेल दिखाई देगा, आप इसे देख सकते हो। आपको नीचे की साइड में आना है, यहाँ पर अब आपको कुछ नहीं करना है, सारी की सारी डिटेल आपकी दिखाई देंगी। नीचे की साइड में आने के बाद आपका फोटो सिग्नेचर वगैरह और आधार कार्ड जो आपने अपलोड किया है वो भी दिखाई देगा। आपको जो है सारी की सारी डिटेल को सही तरीके से मिला लेना है। अगर अभी भी कोई गलती पाई जाती है तो आप एडिट पर क्लिक करके दोबारा से उसे सही कर सकते हो, वरना आपको जो है प्रोसीड पर क्लिक करना है। तो हमने सभी डिटेल को सही तरीके से मिला लिया है, इसमें कोई भी गलती नहीं है। लेकिन अगर आप में कोई गलती पाई जाती है तो आप एडिट पर क्लिक करके दोबारा से उसे एडिट कर सकते हो, वरना आपको जो है प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर ये थोड़ा सा वेट लेगा। अब यहाँ पर आपको जो है ऑनलाइन पेमेंट करना होगा। इसके अंदर आपको जो है तीसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, बिल डेस्क वाला। नीचे की साइड में आना है, कितना रुपए आपको पेमेंट करना होगा, लगभग एक सौ सात रुपए पैन कार्ड बनवाने के लिए। नीचे की साइड में आना है, आपको I agree terms and condition को एग्री करना है, प्रोसीड विद पेमेंट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर पे कंफर्म पर क्लिक कर देना है। ये आपको जो है रीडायरेक्ट करेगा पेमेंट गेटवे पर। यहाँ पर आपको थोड़ा देर तक वेट करना होगा। यहाँ पर आपको जो है पेमेंट करने के लिए काफी सारे मोड मिलेंगे, तो हम यूपीआई का इस्तेमाल करके पेमेंट करेंगे। यहाँ पर जो है यूपीआई आईडी डालेंगे। आप चाहो तो क्यूआर कोड को भी स्कैन करके पेमेंट कर सकते हो। जैसे ही आप मोबाइल फोन से पेमेंट कंप्लीट करते हैं तो यहाँ पर आपको वेट करना है, पीछे नहीं जाना है, इतना आपको ध्यान देना है। यहाँ पर आपको जब तक ये खुद से बैक नहीं लेके जाता है तब तक आपको यहाँ पर वेट करना है। देखिए हमारा जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो गया है, यहाँ पर सक्सेस का मैसेज आ गया है। अब आपको नीचे की साइड में आना है, आपको जो है कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है आपको फिर से थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पर आपका आधार कार्ड का नंबर दिखाई देगा। इस टर्म्स को कंडीशन को एग्री करना है और ऑथेंटिकेट पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको ओटीपी ऑथेंटिकेशन ये जो लिखा हुआ है आपको इस पर क्लिक करना है। थोड़ा सा यहाँ पर प्रोसेस होगा। अब जो है आपका नाम, token number, Aadhaar card number सब कुछ दिखाई देगा। यहाँ पर जो है आपको जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी गया होगा, वो ओटीपी आपको इसके अंदर भरना है और इसके बाद जो है सबमिट पर क्लिक करना है। तो चलिए हमारे मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ गया है, हम इसके अंदर डाल देते हैं। मोबाइल नंबर पे जो भी ओटीपी आया है उसको भरने के बाद आपको जो है सबमिट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो है आपको यहाँ पर कंटिन्यू विथ ई साइन पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो है आधार कार्ड का पूरा का पूरा नंबर आपको इसके अंदर डालना है। जो भी आधार कार्ड का नंबर है इसके अंदर डालने के बाद आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है और आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा दोबारा से जो है उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको इसके अंदर डालना है और वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है वेरिफिकेशन का प्रोसेस चलेगा, तब तक आपको वेट करना है। इसके बाद जो है ओटीपी वेरीफाइड सक्सेसफुल का मैसेज आ जाएगा। यहाँ पर जो है फिर से लोडिंग चलेगी, यहाँ से आपको पीछे नहीं जाना है, बैक नहीं जाना है। अब जो है आपका पैन कार्ड के लिए सक्सेसफुल अप्लाई हो चुका है। अब जो है आपको यहाँ पर डाउनलोड पीडीएफ पे क्लिक करना है, आपको अपना फॉर्म जो है डाउनलोड कर लेना है। इस फॉर्म में जो है आपका पासवर्ड लगा होगा, पासवर्ड जो है आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वही आपका पासवर्ड है। तो चलिए हम यहाँ पर जो है डेट ऑफ बर्थ डाल देते हैं, देखते हैं। यहाँ पर जो है डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद ओके पर क्लिक करेंगे तो आपका कंप्लीट फॉर्म जो है इस तरीके से खुल करके आ जाएगा। इस फॉर्म को जो है आपको डाउनलोड करके रख लेना है, कहीं पर जमा वगैरह नहीं करना है, ठीक है। बस आप इसे जो है डाउनलोड करके रख लीजिएगा फ्यूचर रेफरेंस के लिए। डाउनलोड पीडीएफ पर क्लिक करेंगे, ये जो है पीडीएफ में डाउनलोड हो जाएगा यहाँ पर, जैसा कि आप देख सकते हैं। इस फॉर्म के अंदर जो है एक्नॉलेजमेंट नंबर वगैरह रहता है, जिससे आप अपने पैन कार्ड को जो है बाद में ट्रैक कर सकते हो। अब दोस्तों आपका पैन कार्ड के लिए ऑनलाइन अप्लाई हो चुका है। आपके ईमेल आईडी पर जो है दो से चार दिन में आपका पैन कार्ड डिजिटल आ जाएगा और आपके घर के पते पर जो है फिजिकल पैन कार्ड, जो प्लास्टिक वाला पैन कार्ड होता है, वो लगभग पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपके घर के पते पर पोस्ट ऑफिस के जरिए भेज दिया जाएगा। इस तरीके से दोस्तों आप घर बैठे ही ऑनलाइन पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए। चैनल पे अगर नए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।